Hi friends, welcome to Chetna's kitchen. तो फ्रेंड्स, आज मैं बना रही हूँ सूजी का Gondpak, जो बहुत ज़्यादा टेस्टी होता है, खाने में बहुत ही मज़ा, मज़ेदार होता है। तो फ्रेंड्स, अगर झटपट आपके घर में मेहमान आ जाएँ तो आप इस Gondpak की रेसिपी को ज़रूर ट्राई करना, सबको काफ़ी ज़्यादा पसंद आता है। और फ्रेंड्स, वैसे भी अगर हम जब भी हमारे घर में कोई गेस्ट आता है तो हम हलवा बनाते हैं फटाफट तरीके से। तो हलवे जितना ही टाइम लगेगा आपको इस Gondpak में, आप उनको Gondpak बना के खिलाइए, जिससे उनका भी मन खुश हो जाएगा और आपका भी। तो चलिए स्टार्ट करती हूँ आज की हमारी ये Gondpak की रेसिपी। तो मैंने यहाँ पे एक कढ़ाई के अंदर घी लिया है और घी मैंने यहाँ पे लिया है लगभग एक कटोरी के करीब, और वेट के हिसाब से देखूँ तो 100 एम एल के करीब मैंने यहाँ पे घी लिया है। और घी को अच्छे से मेल्ट होने के बाद में जो गोंद आता है काफ़ी आसानी से कोई भी किराना स्टोर पे मिल जाएगा। तो मैंने यहाँ पे गोंद को अच्छे से फुला लिया। जैसे हम गोंद के लड्डू बनाते हैं तो यही प्रोसेस करते हैं ना, घी के अंदर गोंद को अच्छे से फुला लेते हैं। तो बस मैंने यहाँ पे घी के अंदर गोंद को अच्छे से फुला लिया है। आप देख पा रहे होंगे गोंद हमारा बिल्कुल अच्छे से फूलना चाहिए, कच्चा नहीं रहना चाहिए, वरना जब कच्चा रह जाता है तो दांतों की चिपकते रहता है, चिपकता रहता है, तो ऐसा नहीं होना चाहिए। तो हमने यहाँ पे गोंद को अच्छे से फुला लिया है जितना भी हमें चाहिए था। और कुछ ड्राई फ्रूट को भी अच्छे से रोस्ट कर लेती हूँ, क्योंकि इसके अंदर Gondpak के अंदर अक्सर आपने देखा ही है ड्राई फ्रूट कुछ ज़्यादा क्वांटिटी में होते हैं। और फ्रेंड्स, घर पे बनाया हुआ Gondpak इतना टेस्टी बन जाता है, बहुत ज़्यादा टेस्टी। जैसा हम मार्केट में अगर लेके भी आते हैं तो उतना टेस्टी नहीं होता है, क्योंकि इसके अंदर हम अपने, इसको हम अपने हाथों से और बिल्कुल शुद्ध देसी तरीके से बनाते हैं। तो बस मैंने यहाँ पे घी और डाल दिया था इसके अंदर, क्योंकि गोंद है वो सोख लेता है घी को। तो वैसे पूरा देखें तो मैंने यहाँ पे मेजरमेंट के हिसाब से लगभग ढाई सौ एम एल के करीब तक मैंने घी डाल दिया है इस Gondpak के अंदर। और मैंने सूजी डाल दी थी ए, एक कटोरी के करीब 200 ग्राम के करीब सूजी डाल दी थी, और 100 ग्राम के करीब मैंने इसके अंदर आटा डाल दिया, गेहूँ का आटा। इसका दोनों का जो कॉम्बिनेशन है वो बहुत ज़्यादा टेस्टी होता है। फ्रेंड्स, Gondpak की सूजी की बिल्कुल अकेली सूजी का भी Gondpak बन जाता है, लेकिन अगर आप इसमें आटा डालना चाहो तो वो ज़रूर डालना, क्योंकि इससे बहुत अच्छा टेस्ट आ जाता है Gondpak के अंदर। तो बस मैंने सूजी को और आटे को दोनों चीज़ों को अच्छे से कर लिया है रोस्ट। ये देखिए बिल्कुल अच्छे से घी के अंदर मिक्स हो चुके हैं। और फ्रेंड्स, ऐसा नहीं कि Gondpak में बहुत ज़्यादा घी की आवश्यकता होती है, ऐसा नहीं, ज़्यादा घी डालना भी नहीं है Gondpak में, वरना खाया नहीं जाएगा और घी है वो ऊपर तैरता रहेगा, तो ऐसा नहीं होना चाहिए। तो मैंने यहाँ पे आटे को सूजी को अच्छे से रोस्ट कर लिया है। इधर हम चाशनी बना लेते हैं। तो मैंने यहाँ पे चीनी ली है, लगभग डेढ़ सौ ग्राम के करीब ही चीनी ली है, ज़्यादा चीनी नहीं लूँगी क्योंकि ज़्यादा मीठा अच्छा नहीं होता है। तो मैंने चीनी ली है, उसके जितनी मैंने चीनी ली उतना ही मैंने पानी डाल दिया, क्योंकि हमें यहाँ पे तार नहीं चाहिए चाशनी के अंदर, सिर्फ हमें चाशनी का घोल चाहिए।
तो बस चीनी को अच्छे से कर देंगे मेल्ट, चीनी को अच्छे से मेल्ट होने देंगे। चीनी हमारी मेल्ट हो चुकी है, जैसा आप देख पा रहे होंगे। थोड़ा सा पकने देते हैं चीनी को भी, और चीनी को और पानी को थोड़ा सा पकने देते हैं। ये मैं इसके अंदर डाल देती हूँ इलायची, कूट के इलायची डाल देती हूँ। अगर आप चाहो तो इलायची पाउडर भी डाल सकते हो। ये मैं डाल देती हूँ इसके अंदर येलो फूड कलर, जिससे Gondpak का जो कलर है वो अच्छा सा आ जाएगा। तो बस इसको कर लेते हैं सभी चीज़ों को मिक्स। और ये देखिए हमारा जो चीनी का जो घोल है वो बिल्कुल तैयार हो चुका है। क्योंकि चाशनी हम इसीलिए नहीं बनाएंगे क्योंकि जो सूजी होती है ना वो उसको भी चाहिए थोड़ा सा फैलने के लिए, तो इसलिए चाशनी इसके अंदर थोड़ा सा पकेगी। तो उसमें क्या थोड़ा सा हार्डपन होता है ना चाश सूजी के अंदर, जैसे खाया नहीं जाता, तो वो थोड़ा सॉफ्ट हो जाएगा। तो बस हमने यहाँ पे इसको अच्छे तरीके से इलायची को और फूड कलर को अच्छे से मिक्स कर दिया है और गैस का फ्लेम बंद कर देते हैं। हमारी चाशनी तो नहीं, बल्कि चीनी का घोल है वो बन के तैयार हो चुका है। तो अब हमें क्या करना है, जो हमने सूजी का और आटे का जो मिश्रण रोस्ट करके रखा है वो डाल देंगे इसके अंदर। गैस का फ्लेम यहाँ पे बिल्कुल लो रखेंगे क्योंकि चाशनी है वो गर्म थी और सूजी और आटा है वो भी थोड़ा गर्म ही था। तो बस फटाफट से एक्टिवेट हो चुकी हैं दोनों चीज़ें और फटाफट से इसको मिक्स कर देंगे। मिक्स करना बहुत ज़रूरी होता है वरना लम्स रह जाएंगे। तो गरम गरम चीज़ों में अगर मिक्स करते हैं तो अच्छे से मिक्स भी हो जाएगा और लम्स ना रहेंगे। तो बस हमने यहाँ पे सूजी को और आटे को अच्छे से मिक्स कर दिया है और ज़्यादा देर तक नहीं पकाएंगे, सिर्फ थोड़ी देर तक ही पकाएंगे क्योंकि आपने देखा है जब भी Gondpak खाते हैं तो Gondpak दानेदार होता है। तो बस हमने यहाँ पे इसको अच्छे से मिला दिया है, मिक्स कर दिया है और चीनी को और सूजी और आटे को। तो बस सूजी और आटा हमारा बिल्कुल अच्छे तरीके से, इसकी जो कंसिस्टेंसी है वो काफ़ी ज़्यादा परफेक्ट हो चुकी है। गैस का फ्लेम बंद कर देते हैं और अब हम इसके अंदर सभी चीज़ें डाल देते हैं। मैं यहाँ पे लगभग वेट के हिसाब से देखूँ तो पचास ग्राम के करीब मिल्क पाउडर ले लूँगी, क्योंकि जो मिल्क आप चाहो तो मावा भी ले सकते हो, क्योंकि हमने Gondpak खाते हैं तो उसमें मावे वाला टेस्ट आता आना चाहिए, इसलिए मैंने Gondpak डाल दिया क्योंकि Gondpak हर टाइम अवेलेबल होता है। तो मैंने यहाँ पे मिल्क पाउडर डाल के और इसको अच्छे से मिक्स कर दिया है, जैसा कि आप देख पा रहे होंगे। और अब हमें क्या करना है, इसके अंदर हमें और चीज़ें भी जो हमने फ्राई करके रखी हैं, जैसे गोंद हो गया, मिल्क पाउडर को तो हमने अच्छे से मिक्स कर दिया है, लम्स ना रहें इसलिए इसको अच्छे तरीके से फटाफट से मिक्स कर देंगे। और अब हमें सभी चीज़ें इसके अंदर डाल देनी है, जैसे कि इसके अंदर हमने जो गोंद है वो फ्राई करके रखा था वो डाल देंगे।
और इसके अंदर नारियल भी डाल देंगे। जो मैंने नारियल था ना, उसको मैं कद्दूकस कर लिया था तो लगभग एक कटोरी के करीब नारियल डाल देंगे। नारियल Gondpak जब भी बनाओ तो नारियल थोड़ी ज़्यादा क्वांटिटी में ही डालना चाहिए, क्योंकि बहुत अच्छा टेस्ट आता है Gondpak के अंदर नारियल का। तो मैंने यहाँ पे नारियल भी डाल दिया है और अब हमें ड्राई फ्रूट डाल देने हैं इसके अंदर। तो बस सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर देना है। हमारा बिल्कुल बहुत ही टेस्टी और मज़ेदार सा Gondpak बन के तैयार हो चुका है। फ्रेंड्स, खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी बना है। तो झटपट तरीके से जब भी गेस्ट आए इस रक्षाबंधन के मौके पे, आपके घर पे अगर गेस्ट आते हैं तो आप उनको ये बना के खिला सकते हो। फटाफट बनने वाली रेसिपी है, बिल्कुल भी टाइम नहीं लगता और सिर्फ घर की चीज़ों से बन जाता है ये Gondpak और बिल्कुल डिफरेंट होगा। बहुत ही अच्छी रेसिपी है, आप एक उसको ट्राई करना। इससे सिंपल Gondpak की रेसिपी नहीं हो सकती। और फ्रेंड्स, खाने में देखना बिल्कुल देसी तरीके से मैंने यहाँ पे Gondpak बनाया है। खाने में भी बहुत ज़्यादा टेस्टी है ये, बहुत ही मज़ेदार। गर्मा गर्म Gondpak को खाइए, बहुत ही अच्छा लगेगा। तो बस अब हमें क्या करना है, Gondpak अच्छे से मिक्स हो चुका है। उसके बाद में हम इसको अलग बर्तन में निकाल लेते हैं। हमारी Gondpak है वो बिल्कुल तैयार हो चुकी है। ऊपर से डाल देते हैं थोड़ी और ड्राई फ्रूट। Gondpak बनके बिल्कुल तैयार हो चुका है। तो ओके फ्रेंड्स, I hope ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ चैनल को करना सब्सक्राइब, बेल आइकन प्रेस करना, ताकि आने वाली हर वीडियो का एक नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए। और लाइक कमेंट शेयर करना बिल्कुल मत भूलना। और आप भी इस रक्षाबंधन के शुभ अवसर पर Gondpak की इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करना, सबको काफ़ी ज़्यादा पसंद आएगी, बहुत ज़्यादा टेस्टी बनती है। और प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताना कि कैसी लगी आज की हमारी ये रेसिपी, आपको पसंद आई होगी तो आप है ना एक बार ज़रूर ट्राई करना। और अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बेल आइकन भी प्रेस कर दीजिएगा ताकि आने वाली हर वीडियो का एक नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए। और लाइक कमेंट शेयर करना बिल्कुल मत भूलना। और इस रक्षाबंधन के शुभ अवसर पर आप सभी को ये रेसिपी ज़रूर बनानी चाहिए, सबका मुंह मीठा करवाना चाहिए। तो ओके फ्रेंड्स, कैसी लगी ज़रूर बताना, प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बता देना। और हमारी जो Gondpak की रेसिपी है उसको बनाने का इससे आसान तरीका और कोई नहीं हो सकता। ओके फ्रेंड्स, मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।